PCS current news में अभी की खबर है, India Internet Governance Forum 2022। हाल ही में नई दिल्ली में 9 से 11 दिसंबर तक India Internet Governance Forum 2022 का आयोजन किया गया। इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी तथा कौशल विकास राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि विश्व में भारत सबसे बड़ा कनेक्टेड देश है, जहां 800 मिलियन से अधिक ब्रॉडबैंड उपयोगकर्ता मौजूद हैं। वर्ष 2022 के लिए इसकी थीम भारत के सशक्तिकरण के लिए प्रौद्योगिकी के दशक का उपयोग यानी leveraging techade for empowering Bharat है। आइए अब बात करते हैं IIGF के बारे में। तो ये यूएन Internet Governance Forum से जुड़ी एक पहल है। ये फोरम एक बहुहितधारक प्लेटफॉर्म है जो विभिन्न समूहों के प्रतिनिधियों को एक साथ आगे लाता है। IIGF में इंटरनेट गवर्नेंस से संबंधित लोकनीति के मुद्दों पर चर्चा होती है। ये अंतर सरकारी संगठनों, निजी कंपनियों, तकनीकी समुदाय, शैक्षणिक समुदाय और नागरिक समाज संगठनों के बीच चर्चा को सुविधाजनक बनाने की क्षमता प्रदान करता है। अब नजर डालते हैं भारत में इंटरनेट की शुरुआत पर। तो भारत में इंटरनेट की शुरुआत 1986 में हुई थी और तब ये केवल शैक्षिक और अनुसंधान समुदाय के लिए ही उपलब्ध था। इंटरनेट तक आम जनता की पहुंच 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को शुरू हुई, जबकि 2005 से देश में ब्रॉडबैंड क्षेत्र के विकास में तेजी आई है। भारत सरकार ने इंटरनेट आधारित पारिस्थितिकी तंत्र के विकास को और तेज करने के लिए Bharat net, digital India, brand India और स्टार्टअप इंडिया जैसी परियोजनाओं को शुरू किया है।
प्रिय व्यूअर्स, अड़सठवीं बीपीएससी प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए Drishti PCS एक कार्यक्रम लेकर आया है। इसका नाम है टारगेट 68 बीपीएससी। इस कार्यक्रम में हम कवर करेंगे बिहार स्पेशल फैक्ट्स, इतिहास, सामान्य विज्ञान, करंट अफेयर्स और और भी बहुत कुछ। इसलिए देखना न भूलें हर रोज शाम चार बजे हमारा कार्यक्रम टारगेट 68 बीपीएससी।